हेलो फ्रेंड्स, ओनली SSC में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम कृषि के विभिन्न प्रकार, इसके अलावा चट्टान के विभिन्न प्रकार और उससे संबंधित विभिन्न प्रकारों के चट्टानों के बारे में और भारत के पूर्वी एवं पश्चिमी तटीय राज्यों के बारे बारे में पढ़ेंगे ट्रिक के माध्यम से, जिससे कि हमें आसानी से याद हो सके। तो चलिए पहले देख लेते हैं कृषि से संबंधित विभिन्न प्रकार के बारे में। देखिए कृषि के विशेष प्रकार, इसका ट्रिक मैंने बनाया है। ए मधु मेरे समधी ने अंगूर की बेटी संग सारे मछली फिश सारे मछली के पीस सेवन किया। इसमें देखिए जो मैंने ग्रीन कलर से घेरा है उसमें वो, वो साइलेंट है, यानी संग और किया इसमें साइलेंट है। तो चलिए देखते हैं पहला क्या है। ए मधु, ए मधु से ए से हो जाएगा एपीकल्चर। एपीकल्चर किससे संबंधित है? तो मधुमक्खी से। ए मधु, ए से एपीकल्चर और मधु से मधुमक्खी पालन से संबंधित है। और आगे है मेरे समधी ने, तो मेरे से हो जाएगा मेरी कल्चर और समधी से हो जाएगा समुद्री जीवों से संबंधित है। यानी मेरी कल्चर किससे संबंधित है? तो समुद्री जीवों से संबंधित है। और अंगूर की बेटी, यानी बेटी से हो जाएगा विटीकल्चर और अंगूर से यानी अंगूर की खेती से संबंधित है। यह सबसे महत्वपूर्ण है क्योंकि यह बार बार एग्जाम में पूछ देता है कि विटीकल्चर किससे संबंधित है, तो यह अंगूर की खेती से संबंधित है। और संग जो कि मैंने बताया है साइलेंट है, इसमें संग साइलेंट है। और सारे से हो जाएगा, सा से होगा सेरिकल्चर और रे से हो जाएगा रेशम के उत्पादन से, यानी रेशम के उत्पादन में जो कीड़े होते हैं उनका पालन किया जाता है। और मछली फिश से हो जाएगा, फिश से हो जाएगा पीसी कल्चर और मछली यानी मछली के उत्पादन से पीसी, पीसी कल्चर किससे संबंधित है? तो मछली के उत्पादन से संबंधित है। और सेवन से हो जाएगा, से से हो जाएगा सिल्वीकल्चर और व से हो जाएगा वनों के संरक्षण से, यानी सेवन किससे संबंधित है? तो सेवन का ट्रिक किससे है? तो सिल्वीकल्चर और ये वनों के संरक्षण से संबंधित है। इसके अलावा देखिए हॉर्टिकल्चर, इसको आप लोग को याद करने पड़ेगा, इसका कोई ट्रिक नहीं है। हॉर्टिकल्चर किससे है? तो यह फलों के उत्पादन से संबंधित है। और दूसरा है नेमोरिकल्चर, यह विभिन्न जंगलों के फल और जड़ों का संग्रह किया जाता है, तो इससे संबंधित है। अगर क्वेश्चन आता है कि जंगलों से फल और जड़ों का संग्रह करना क्या कहलाता है, तो यह नेमोरिकल्चर कहलाता है। और तीसरा है ऑर्बिकल्चर, यह विशेष प्रकार की झाड़ी एवं वृक्ष वृक्ष की कृषि से संबंधित है।
तो चलिए एक बार और ट्रिक देख लेते हैं, दोहरा लेते हैं। ट्रिक क्या है, अगर विभिन्न कृषि के प्रकार संबंधित आता है तो यह ट्रिक है, ए मधु मेरे समधी ने अंगूर की बेटी संग सारे मछली के फिश सेवन किया। इसे आप लोग याद रखिएगा, इसे आप आसानी से टेकल कर सकते हैं। चलिए आगे देखते हैं। आगे है विभिन्न चट्टानों से संबंधित ट्रिक। चट्टानें मुख्यतः तीन प्रकार की होती हैं। इसका ट्रिक है, पहला ट्रिक है ये आगे आओ रूपा, तो आगे से हो जाएगा आग्नेय चट्टान, आओ आओ से हो जाएगा अवसादी चट्टान और रूपा से हो जाएगा रूपांतरित चट्टान। यानी मुख्यतः तीन चट्टानें हैं जिसका ट्रिक है आगे आओ रूपा। और अवसादी चट्टान के विभिन्न प्रकार हैं। इस, इस इसमें क्वेश्चन आ जाता है कि बलुआ चट्टान या चूना पत्थर चट्टान किससे संबंधित है, तो यह अवसादी चट्टान से संबंधित है। इसको हम ट्रिक वाइज याद करने की कोशिश करेंगे। तो इसका ट्रिक है अवसादी ने सेब चूस लिया, अवसादी ने सेब चूस लिया, तो अवसादी से हो जाएगा अवसादी चट्टान, और सेब से हो जाएगा शैल, और व से हो जाएगा बलुआ चट्टान, और चू से हो जाएगा चूना पत्थर, और स से हो जा, हो जाएगा संपीड़ित चट्टान, और लिया से हो जाएगा लिग्नाइट चट्टान। तो इसे आप लोग याद रखिएगा। और क्वेश्चन आ जाता है कि लिग्नाइट किससे संबंधित है, तो यह अवसादी चट्टान से संबंधित है। और इसका ट्रिक क्या है याद करने का, अवसादी ने सेब चूस लिया। अब आगे देखते हैं आग्नेय चट्टान से संबंधित ट्रिक। बी टू बेटा नाइट में आ जा, इसका ट्रिक क्या है, बी टू बेटा नाइट में आ जा। तो बी टू से हो जाएगा बी टू मीनस कोयला, और बेटा से हो जाएगा बेसाल्ट, और नाइट से हो जाएगा ग्रेनाइट। ग्रेनाइट जिसका उपयोग पेंसिल बनाने में किया जाता है। और में आ जा, यहाँ पर में आ जा साइलेंट है। और बी टू मिनस यह तीसरे प्रकार की कोयला होती है, इसमें कार्बन की मात्रा 40 से लेकर 50 के बीच में होती है। और चलिए आगे देख लेते हैं रूपांतरित चट्टान से संबंधित ट्रिक। तो ये है ए शशि निशा संग ग्रेफाइट कर, इसका ट्रिक है ए शशि निशा संग ग्रेफाइट कर। तो ए से हो जाएगा एंथ्रासाइट कोयला, और श से हो जाएगा सर्पेनाइटन, और सी से हो जाएगा सीट, और नी से हो जाएगा निस, और सा से हो जाएगा साइनाइट, साइनाइट, और संग से हो जाएगा संगमरमर। संगमरमर से ही हमारा ताजमहल का निर्माण हुआ है। जो ताजमहल ताजमहल में कौन सी चट्टान लगी हुई है? तो ये संगमरमर की चट्टान लगी है और यह रूपांतरित चट्टान है। और ग्रेफाइट से हो जाएगा ग्रेफाइट। तो इसका ट्रिक एक बार और देख लेते हैं। ए शशि निशा संग ग्रेफाइट कर, यह किसका ट्रिक है? तो रूपांतरित चट्टान का। इसे आप लोग ध्यान रखिएगा। और एंथ्रासाइट जो कोयला होता है, और क्वेश्चन आता है कि कोयले कोयले के चार मुख्य रूप होते हैं और इसमें क्वेश्चन पूछता है कि सबसे उत्तम कोयला कौन सा है? तो एंथ्रासाइट कोयला है। और सबसे निम्नतम यानी सबसे कम कौन सा है? तो यह पिटुस कोयला होता है। और एक तीसरा कोयला होता है उसे लिग्नमाइट कहते हैं, जिसे हम लोग भूरा कोयला भी कहा जाता है, भूरा पत्थर भी कहा जाता है या भूरा सोना कहा जाता है। और क्वेश्चन आता है भूरा सोना किसे कहा जाता है? तो लिग्न लिग्नमाइट को कहा जाता है। अब चलिए भारत के पूर्वी तटीय राज्य के बारे में पढ़ लेते हैं। तो इसका ट्रिक है अंधा उड़ता बंगाल में, यानी अंधा कोई व्यक्ति है वो बंगाल में उड़ रहा है। अंधा उड़ता बंगाल में, तो अंधा से हो जाएगा आंध्र प्रदेश और ऊ से हो जाएगा उड़ीसा और ता से हो जाएगा तमिलनाडु और बंगाल से हो जाएगा पश्चिम बंगाल और में यहाँ पे साइलेंट है। और क्वेश्चन आता है कि पूर्वी तटीय किससे सम, पूर्वी तटीय तटीय से कौन कौन से राज्य लगते हैं? तो ये हो जाएगा अंधा उड़ता बंगाल में, इसे आप लोग याद रखिएगा। और पश्चिम तटीय पश्चिम तट से संबंधित राज्य देख लेते हैं। तो ये इसका ट्रिक है गंगू के नाटक महान है, गंगू के नाटक महान है। तो गो से हो जाएगा गोवा और गु से हो जाएगा गुजरात और के से हो जाएगा केरल और नाटक से हो जाएगा कर्नाटक और महान से हो जाएगा महाराष्ट्र। पश्चिम तटीय राज्य के ये ट्रिक है गंगू के नाटक महान है। इसमें गोवा हमारा जो राज्य है वो क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा राज्य है और क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? तो राजस्थान होगा। और तटीय तटीय राज्य में सबसे बड़ा तट किस किसका लगता है? तो यह गुजरात का लगता है। चलिए आगे देख लेते हैं। और पंजाब की पांच नदियों के नाम, इसमें क्वेश्चन आता है कि पंजाब में इनमें से कौन सी नदी नहीं बहती है? तो आप लोग अगर पांच नदी जो बहती है उसका नाम याद रहेगा तो आप लोग आसानी से इसे मार्क कर सकते हैं। तो इसका ट्रिक है झेव चिरास, यानी झे से हो जाएगा झेलम, जो कि बर्नी नाग कश्मीर के समीप शेषनाग झील से निकलती है और इसकी लंबाई भारत में 724 किलोमीटर है। और ची से हो जाएगा चिनाव, झे से झेलम हो जाएगा, ची से हो जाएगा चिनाव और व से हो जाएगा व्यास, व से क्या हो जाएगा व्यास। यह रोहतांग दर्रे के समीप से निकलती है, व्यास कुंड से, व्यास कुंड के समीप से निकलती है, यानी उसके उद्गम स्थल ब्यास नदी के कहाँ है, तो यह रोहतांग दर्रे के समीप व्यास कुंड से निकलती है। और रा से हो जाएगा रावी नदी और श से हो जाएगा सतलज। जो सतलज है वो मानसरोवर झील के समीप राकस ताला से निकलती है और इसकी सहायक नदियां है चिनाब। और आगे देख लेते हैं जो ट्रिक है, नीम धातुएं कहाँ पाई जाती है मुख्यतः, तो इसका ट्रिक है काश माही रांची आता। तो यह है, इसका हो जाएगा काश से हो जाएगा, का से हो जाएगा कर्नाटक और स से हो जाएगा सोना, यानी सोना अधिकतम कहाँ पाया जाता है, तो यह कर्नाटक में पाया जाता है, इसे, इसे, इससे संबंधित है। और माँ से हो जाएगा मध्य प्रदेश और ही से हो जाएगा हीरा। और रांची, रांची से रा से हो जाएगा राजस्थान और ची से हो जाएगा चांदी और आती यहाँ पे साइलेंट है। तो एक बार और ट्रिक देख लीजिए, इसका क्या है, धातु जो पाई जाती है मुख्यतः, तो यह है काश माही रांची आता। तो इस वीडियो में दोस्तों इतना ही। इसे और आपको यह वीडियो लगे तो इसे लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और कमेंट ज़रूर करें कि अगर आप लोग को इसमें कुछ इम्प्रूवमेंट चाहिए तो आप लोग कमेंट करें। और thank you for watching.